बच्चों, आज हम आपके Economics में एक नया चैप्टर चालू कर रहे हैं। ये है हमारा लेक्चर 239। लेक्चर में हम आज पढ़ेंगे Economics में Chapter 4 Globalisation and The Indian Economy. ये चैप्टर आपकी NCERT Economics में पेज 55 पे है। Globalisation and The Indian Economy. Globalisation word का मतलब क्या है? Globalisation मीन्स, अ, अगर मैं आपको बताऊं कि globalisation means trading, culture, interchange कहते हैं ना, interchange of products, interchange of commodities या interchange of culture, interchange of population within the nations. मतलब, अ, एक देश से दूसरे देश सभ्यता का जाना या चीज़ों का जाना, बिजनेस होना, कल्चर का जाना, लोगों का जाना, उसे कहते हैं Globalisation. मतलब Globalisation काफ़ी देशों में, अ, मतलब देशों के बीच एक संबंध है आप बोल सकते हो, एक प्रोफेशनल रिलेशनशिप आप बोल सकते हो। सो Globalisation से अगर आप एक श्री कृष्णा का एक बोला हुआ वसुधैव कुटुंबकम, ठीक है, सो मतलब whole world is a family, ऐसा आप समझ सकते हो Globalisation से। मतलब trade, relations interchange between the nations. So globalisation का और इंडियन इकोनॉमी के बीच का संबंध पढ़ेंगे हम इस चैप्टर में। सो, चैप्टर स्टार्ट हो रहा है। हम सब कंज्यूमर्स हैं, आज की जनरेशन के हम सब कंज्यूमर्स हैं। सो, हमारे पास बहुत ज़्यादा चॉइस है चीज़ों के बीच में। सो, जैसे डिजिटल कैमरा का हमको एक से एक मॉडल देखने मिलता है मार्केट में, मोबाइल फ़ोन्स का, टेलीविजन्स का, और जो वर्ल्ड के लेटे, जो वर्ल्ड के लीडिंग मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके प्रोडक्ट्स भी हमें देखने मिलते हैं मार्केट में। हर नए टाइम हमें नई नए मॉडल्स देखने मिलते हैं गाड़ियों के। जब ये वो दिन चले गए कि जब एम्बेसडर और फिएट खाली ही वही दो कार्स दिखती थी इंडिया में। पहले ऐसा टाइम था कि एम्बेसडर और फिएट ही दिखती थी, पर अभी जो इंडियंस हैं वो अलग-अलग ब्रांड की कार्स खरीद पा रहे हैं। तो ये सिर्फ कार की बात हो रही है, even T shirt, shirt, even juices में भी आपको बहुत वैरायटी मिलती है मार्केट में निकलो तो। सो ये इतनी जो वाइड, इतनी ज़्यादा वैरायटी है जो आपको गुड्स में मिल रही है, चीज़ों में मिल रही है। सो इतनी वैरायटी आपने अगर आप 20 साल पहले देखो तो इतनी वैरायटी आपको मार्केट में देखने नहीं मिली होगी।
तो बताओ 20 साल में बदला क्या? ठीक है, 20 साल पहले आपको इतनी वैरायटी नहीं देखने मिली, अचानक से इतनी वैरायटी देखने मिल रही है। सो, ये जो अचानक से इतना फास्ट ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, सब कुछ इतना फास्टली चेंज हुआ है, सो, कौन से फैक्टर्स हैं जो ये चेंजेस ला रहे हैं और किस तरह से ये चेंजेस हमारी लाइफ को अफेक्ट कर रहे हैं। सो, हमें इन क्वेश्चंस को देखना है इसी चैप्टर में। Page number 56, production across countries. अगर आप ट्वेंटी सेंचुरी के मिडल की बात करो, जो प्रोडक्शन था वो बहुत ज़्यादा था कंट्रीज के बीच में। जो एक कंट्री से दूसरी कंट्री में कोई भी ला सकता था वो था रॉ मटेरियल्स या फूड स्टफ या फिनिश्ड प्रोडक्ट्स। मतलब कच्चा माल ला सकते थे, खाने का सामान और जो बना हुआ सामान है वो। सो, इंडिया तब कॉलोनी थी ब्रिटिशर्स की। सो, इंडिया क्या करती थी, वो रॉ मटेरियल्स और फूड स्टफ भेजती थी और मंगाती क्या थी, बनी हुई चीजें। सो, तब मेन इंडिया मतलब ट्रेडिंग बहुत ज़रूरी था उस टाइम। सो, इस ये तब की बात है जब बड़ी बड़ी कंपनियां जिनको मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस कहते हैं मार्केट में आई। मल्टीनेशनल कंपनी क्या है? पेज नंबर 56 पे मल्टीनेशनल कंपनी की definition. A multinational company is a company that owns और controls production in more than one nation. ठीक है, मल्टीनेशनल कंपनीज क्या होती हैं? वो कंपनी होती हैं जिनको एक से ज्यादा नेशन में, मतलब एक से ज्यादा देशों में उनकी प्रॉपर्टीज होती हैं और वो प्रोडक्शन कराती हैं एक से ज्यादा देशों में। ये जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं ये ऑफिस सेट करती हैं, फैक्ट्री सेट फैक्ट्री सेट करती हैं रीजन में प्रोडक्शन के लिए, जहाँ पे उन्हें सस्ता लेबर और रिसोर्सेज मिलते हैं। ये इसलिए किया जाता है कि वहाँ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम पड़ता है और एमएनसीज बहुत ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर सकती हैं। अभी एक एग्जाम्पल देखते हैं, spreading of production by an MNC. जैसे यहाँ एक बड़ी एमएनसी है जो इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट प्रोड्यूस करती है, अपने प्रोडक्ट्स डिजाइन करती है यूएस में बैठ के अपने रिसर्च सेंटर्स में, और वो क्या करती है, अपने जो कंपोनेंट्स हैं उसको चाइना से मैन्युफैक्चर कराती है और फिर उसे मैक्सिको भेजती है, ईस्टर्न यूरोप भेजती है, जहाँ पे ये प्रोडक्ट्स असेंबल होते हैं और फाइनली जब सब बन जाता है तो पूरी दुनिया में बेचा जाता है। और इन कंपनी, इसी कंपनी का कस्टमर केयर इंडिया में है, कॉल सेंटर इंडिया में है। मतलब आप समझो एक कंपनी काम कैसे कर रही है। देखो एक बड़ी एमएनसी है, वो इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट बना रही है, डिज़ाइन कर रही है प्रोडक्ट्स यूएस में बैठ के अपने रिसर्च सेंटर में, यूएस में बैठ के रिसर्च सेंटर में प्रोडक्ट डिज़ाइन कर लिया। चाइना को बोला मैन्युफैक्चर कर कंपोनेंट, फिर मैक्सिको और ईस्टर्न यूरोप को बोला असेंबल कर, और फिनिश प्रोडक्ट फिर जब यहाँ असेंबल हो गए प्रोडक्ट और फिर पूरी दुनिया में भेजती है, ठीक है। और जब कंपनी का कस्टमर केयर कॉल सेंटर कहाँ है, इंडिया के बेंगलोर में। अब ये देखो, मतलब ये एमएनसी का बेस्ट एग्जांपल है। सो, ये देखो, ये कॉल सेंटर है बेंगलोर का, जो जहाँ पे सारे टेलीकॉम फैसिलिटीज हैं और इंटरनेट भी दिया गया है, और मतलब पूरी दुनिया के कस्टमर से ये लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। सो, इस तरह से मतलब एक एमएनसी काम करती है, सब देशों को, सब देशों से फायदा उठाती है। पेज नंबर 57, इस एग्जाम्पल में एमएनसी खाली अपनी चीजें नहीं बेच रही है पूरी दुनिया को, पर वो पूरी दुनिया से सर्विस और चीजें ले भी रही है। सो, इसी वजह से जो प्रोडक्शन है बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। जो प्रोडक्शन है वो छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइडेड है और वो पूरी दुनिया में फैला हुआ है। जैसे ऊपर चाइना को फायदा, चाइना किस चीज़ का फायदा दे रही है इस कंपनी को, क्योंकि चाइना बहुत चीप है, सस्ते में देती है, तो वहां से कंपनी चाइना से ये फायदा ले रही है। मैक्सिको और ईस्टर्न यूरोप क्यों, मैक्सिको और ईस्टर्न यूरोप को क्यों असेंबल करने इस कंपनी ने दिया है, क्योंकि वो यूरोप से और यूएस से नज़दीक है, इसीलिए। और इंडिया को क्यों उसने एक एज अ टेलीकॉम सेक्टर या कॉल सेंटर के लिए चुना, क्योंकि इंडिया में बहुत हाईली स्किल्ड इंजीनियर्स हैं जो कि सारे टेक्निकल एस्पेक्ट्स समझ पाएंगे प्रोडक्शन के। और इंडिया के पास बहुत ही अच्छा English स्पीकिंग यूथ भी है जो कि कस्टमर केयर सर्विस आराम से दे पाएगा। तो इस एमएनसी का अगर आप देखो तो 50 से 60% कॉस्ट बच गया इन ये सब करने में। अगर यही सब ये एमएनसी अमेरिका में करती तो उसको कॉस्ट बहुत ज़्यादा हाई पड़ता। उसने मतलब इंडिया और चाइना जैसे सस्ते देशों को देखा, फिर यूएस और यूरोप में थोड़ा काम दिया, वहाँ उसने नज़दीकी देखी कि उसका शिपमेंट कॉस्ट बचेगा। सो ये जो एडवांटेज है फैलने का, प्रोडक्शन को फैलाने का, सरहदों को पार करके मल्टीनेशनल जो करती हैं कंपनियां, वो बहुत ज़्यादा मतलब इमेंस है, मतलब उनको फ़ायदा भी मिलता है और सामने कंट्री को काम भी मिलता है।
Interlinking production across countries. So general में अगर बात करो, एमएनसी जो है प्रोडक्शन सेटअप करती हैं जहाँ मार्केट उनको नज़दीक पड़े, जहाँ उनको स्किल्ड लेबर या अनस्किल्ड लेबर भी मिल जाए पर लो कॉस्ट पे, जहाँ पे प्रोडक्शन के सारे फैक्टर्स अवेलेबल हों। सो एमएनसी क्या करती है, गवर्नमेंट पॉलिसीज को भी देखती है भाई दूसरे देश की कि वो उसके फायदे में हो। तो एमएनसी जब भी अपने आ, कोई फैक्ट्री सेटअप करती है या प्लांट सेटअप करती है किसी भी देश में, तो ये सारी चीजें देखती है। क्या क्या देखती है? So MNC setup production where it is close to the market, market के नजदीक है, where there is skilled and unskilled labour, मतलब available at low cost, and where the availability of other factors of production is assured. In addition, MNCs might look for government policies that look after their interest. Having assured themselves of these conditions, मतलब ये सब कंडीशन से अश्योर होने के बाद MNC set up factories and offices for production. MNC क्या करती है, फैक्ट्रियां बनाती है, ऑफिस बनाती है प्रोडक्शन के लिए। The money that is spent to buy assets such as land, building, machines and other equipment is called investment. So uh, ये सारी कंडीशंस पूरी करने के बाद एमएनसीज क्या करती हैं, फैक्ट्री सेटअप करती हैं, ऑफिसेस सेटअप करती हैं प्रोडक्शन के लिए, और मनी uh, जो पैसा है वो स्पेंड करती हैं एसेट्स खरीदने, जैसे कि लैंड, मशीन्स, बाकी इक्विपमेंट्स, इसे इन्वेस्टमेंट करते हैं। ऑब्वियसली जहां पैसा लगता है that is investment. So investment किसे कहा जाता है? मनी that is spend, पैसा जो खर्च किया जाता है कोई चीज को लगाने में, मतलब कोई चीज को बसाने में जो पैसा खर्च करते हो इन्वेस्टमेंट कहा जाता है। आप सबको इन्वेस्टमेंट का मतलब पता है। Investment made by MNC is called foreign investment, और यही इन्वेस्टमेंट अगर फॉरेन एमएनसी करती है तो उसे फॉरेन इन्वेस्टमेंट कहा जाता है। ठीक है। So any investment is made with the hope that these assets will earn profit. कोई भी क्यों इन्वेस्ट करेगा? ऑब्वियसली उसे लगेगा कि मुझे फायदा होना है, बिना फायदे के कौन इन्वेस्ट करता है। So at times MNC set up production jointly with some of the local companies of these countries. The benefit of the local company of such joint production is twofold. So MNCs जो हैं वो प्रोडक्शन सेटअप करती हैं jointly with some of the local companies of these countries. MNC क्या करती है? प्रोडक्शन सेटअप करती है, किसके साथ? लोकल कंपनीज के साथ मिलके। ऑब्वियसली आप किसी के देश में जाना चाह रहे हो तो उसके आपको वहां कोई लिंक तो होनी चाहिए ना, किसके भरोसे पे जाओगे। सो, वो क्या करती हैं, लिंक अप या टाई अप करती हैं छोटी मोटी लोकल कंपनीज के साथ। सो, ये जो बेनिफिट है, फायदा है लोकल कंपनी के साथ टाई अप करने का, दो फायदे हैं, टू फोल्ड है। First, MNC can provide money for buying additional investment like buying new machines for faster production. So benefit of local company of such joint production, मतलब इसे जॉइंट प्रोडक्शन कहा जाता है जब कोई एमएनसी किसी लोकल कंपनी के साथ मिल जाती है। First, MNCs can provide money for additional investments like buying new machines for faster productions. Second, MNC might bring with them the latest technology for production. अब ये देखो, ये फायदा भी है किसका, ये सामने लोकल कंपनी का भी फायदा है। देखो उनको दो फायदे हो रहे हैं। पहला, उन्हें पैसे मिलेंगे, इन्वेस्टमेंट हो रहा है तो उनको पैसे लगाने नहीं पड़ेंगे, मेहनत लगानी पड़ेगी। और दूसरा, ये कंपनीज बड़ी-बड़ी टेक्नोलॉजीज भी लाती हैं अपने साथ। तो फिर मतलब एक एमएनसी अगर फॉरेन इन्वेस्टमेंट हो रहा है तो ये एक अच्छी बात है आपके देश में। Next page 58। But the most common route for MNC investment is to buy up local companies and then to expand production. पर एमएनसी जो इन्वेस्ट करती है वो लोकल कंपनी के साथ टाई अप से भी ज़्यादा क्या करती है, उसे खरीद ही लेती है, छोटी-छोटी कंपनीज को खरीद ही लेती है और अपना प्रोडक्शन एक्सपांड कर लेती है। सो, ये जो एमएनसीज होती हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा होता है वो आराम से ये लोग ऐसा कर लेते हैं। टू टेक एन एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल देख लो। So, Cargill Foods, a very large American MNC, has bought over smaller Indian companies such as Parakh Foods. देखो एक बहुत बड़ी कंपनी है यूएस की, कारगिल फूड्स है, वो एमएनसी है यूएस की। सो, उसने छोटी, एक छोटी इंडियन कंपनी खरीदी है जिसका नाम है पारख फूड। सो पारख फूड में क्यों उसने खरीदा, क्योंकि पारख फूड को इंडिया का मतलब इंडिया में उसने अच्छा नेटवर्क, मार्केटिंग नेटवर्क फैलाया था और ये पारख फूड की ब्रांड है वो बहुत ज़्यादा अच्छी फैली हुई थी इंडिया में। पारख फूड के पास 4 ऑयल रिफाइनरीज हैं और क्योंकि खरीद लिया कारगिल ने, कारगिल फूड्स ने मतलब अमेरिकन एमएनसी ने खरीद लिया, तो पारख फूड का जो भी इंडिया का फायदा है वो सीधा-सीधा कारगिल को मिल रहा है। अब कारगिल जो है वो खाने का तेल बेचने वाली सबसे बड़ी कंपनी हो गई है इंडिया में और वो डेली 5 मिलियन पाउचेस बनाती है। ठीक है। So Cargill is now the largest producer of edible oil in India with the particular to make 5 million pouches daily. So आप देख सकते हो ये एमएनसीज कितना फायदा उठाती हैं और उनको कितना फायदा, ऑब्वियसली खरीदने में भी उन्होंने अच्छा खासा पैसा दिया होगा कि सामने वाले ने बेच दिया होगा। In fact, many of the top MNCs have wealth exceeding the entire budgets of the developing country governments. With such enormous wealth, imagine the power and influence of these MNCs.
अगर आप इन, इन एमएनसीज का अगर पैसा इमेजिन करो, जो बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं इनका पैसा इमेजिन करो, तो एक पूरी डेवलपिंग कंट्री जैसे कि इंडिया है, हमारी इंडियन गवर्नमेंट के पास भी जो पैसा है उससे भी ज़्यादा होता है इन एमएनसी के पास। काफ़ी एमएनसी इतनी ज़्यादा फैली हुई पहुंची हुई हैं कि इंडियन गवर्नमेंट से भी ज़्यादा पैसा होता है इनके पास। तो आप सोचो इतने पैसे के साथ इनका पावर क्या होगा, इनका इन्फ्लुएंस क्या होगा, किसी देश की सरकार से ज़्यादा पैसा होता है। सो, एक और तरीका है जिसमें एमएनसी अपना जो प्रोडक्शन को कंट्रोल करती है। सो, क्या करती हैं ये MNCs? Large MNCs in developed countries place orders for production with small producers. So जो बड़ी बड़ी एमएनसीज हैं, डेवलप्ड कंट्रीज की बड़ी बड़ी एमएनसीज हैं, वो क्या करती हैं, वो place orders for production with small producers, ठीक है। सो, जो लार्ज एमएनसीज हैं डेवलप्ड कंट्रीज की, वो प्रोडक्शन uh, के लिए ऑर्डर प्लेस करती हैं छोटे छोटे प्रोड्यूसर्स को। Garment, footwear, sports item इन इंडस्ट्रीज के एग्जाम्पल हैं। सो, वहाँ पे ये क्या करती हैं, पूरी दुनिया में जितने भी छोटे छोटे प्रोड्यूसर्स हैं उनको खाली ऑर्डर दे देती हैं। फिर the products are supplied to the MNCs which then sell these under these brand names. अब क्या करती हैं, ऑर्डर दे दिया उन्होंने, बड़ा बड़ा बल्क में ऑर्डर दे देते हैं, फिर इनको प्रोडक्ट दिया जाता है बना के। फिर ये क्या करती हैं एमएनसीज, ये जो प्रोडक्ट्स हैं वो सेल करती हैं अपना ब्रांड लगा के कस्टमर्स को। सो, इन एमएनसीज के पास इतना पावर होता है कि वो price determine, quality, delivery, labour conditions, मतलब ये सब वहां ही बैठ के देख लेते हैं। These large MNCs have tremendous powers to determine price, quality, delivery and labor conditions of these distant producers. ठीक है, देखो ये है, यहाँ आप एक पिक्चर देखो, ये औरतें हैं लुधियाना, लुधियाना पंजाब में है इंडिया के। ये फुटबॉल बना रही हैं, किसके लिए बना रही हैं? बड़ी बड़ी एमएनसीज के लिए। अब ये बिकेगा जाके अमेरिका में, बड़े बड़े ब्रांड लग के, उनके थप्पे लग के बिकेगा। बन देखो इस चारपाई पे इंडिया में रहा है। सेम जीन्स है, ये देखो, ये जीन्स इंडिया या कहीं बनाई गई है, किसी छोटे मोटे देश में ही, मतलब इंडिया is not a छोटा मोटा देश, पर किसी डेवलपिंग कंट्री में ही बनाई गई है। और अब ये यूएस में बिक रही है, इंडिया की बनी हुई जीन्स ये यूएस में बिक रही है एक सौ पिस्तालीस डॉलर, सिक्सटी फाइव हंड्रेड। ये देखो टैग यूएस का है। सो, ये मतलब क्या है, सिंपली ब्रांड गेम है, मतलब बनते ऐसे ही लोकल हाथों से हैं और फिर ब्रांड का ही पूरा खेल है।
पेज नंबर 58 पे Thus we see that there are varieties of ways in which MNCs are spreading their production and interest. मतलब देखो इतनी तरह से MNCs प्रोड्यूसर से लिंक हैं, कहीं जाके खरीद ही लेती हैं, कहीं उनको बिजनेस देती हैं। सो इस तरह से ये प्रोडक्शन कराती हैं। सो, ये और एक और चीज करती हैं, पार्टनरशिप भी करती हैं, ठीक है। सो तीसरा तरीका, by setting up partnerships with local companies, by using local companies for supplies, by closely competing with the local companies or buying them up, MNCs are exerting influence on production at this distant location. So दूर दराज के देशों में ये MNC अपना सिक्का कैसे जमाती हैं, पार्टनरशिप कर लेती हैं लोकल कंपनीज के साथ, या तो लोकल कंपनीज को ही यूज करती हैं खुद का प्रोडक्ट सप्लाई करने में, या इन्हीं कंपनीज के साथ बिल्कुल कंपटीशन में उतर जाती हैं, या इन्हीं कंपनीज को खरीद लेती हैं। सो एमएनसी जो है फुल इन्फ्लुएंस अपना प्रोडक्शन में लगाती हैं अलग मतलब दूर दूर देशों में भी। सो यही इसीलिए जो प्रोडक्शन है इन सारी लोकेशंस में ये सब लिंक हो रहा है, मतलब अलग अलग देशों में प्रोडक्शन जुड़ रहा है, ठीक है। सो अब हम देखते हैं पेज नंबर 59 पे। So foreign trade and integration of markets. So लंबे समय तक जो फॉरेन ट्रेड है वो एक मेन चैनल या एक मेन रास्ता रहा है कंट्रीज को जोड़ने का। History में uh, आपने पढ़ा होगा कि जो ट्रेड रूट्स हैं जो इंडिया और साउथ एशिया को कनेक्ट करते हैं मार्केट के साथ ईस्ट और वेस्ट में, और एक्सटेंसिव ट्रेड है जो इन रूट्स में, मतलब जो ट्रेड रूट्स हैं इंडिया और साउथ एशिया के, मतलब इंडिया और साउथ एशिया का जो माल है बिकने कहाँ जाता है, ईस्ट एंड वेस्ट में, और बहुत ज़्यादा ट्रेडिंग होती है, ठीक है। तो आपको ये भी याद होगा कि जो और यही ट्रेडिंग कारण है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की नज़र इंडिया पे पड़ी और उन्होंने आके इंडिया को कॉलोनी बना लिया, ठीक है, इसी ट्रेडिंग की वजह से। मतलब ये बहुत ही पुरानी बात है, हम मतलब ये नई बात नहीं है भाई फॉरेन ट्रेड होना, ये बहुत ही पुरानी, मतलब इंडिया गुलाम नहीं बनी थी, इससे पहले होता था ये, ठीक है। So also you would remember it was trading interest. What then is the basic function of foreign trade? तो फॉरेन ट्रेड का फंक्शन क्या है? सो, अगर इसको सादी भाषा में कहा जाए तो फॉरेन ट्रेड जो है अपॉर्चुनिटी क्रिएट करती है प्रोड्यूसर्स के लिए कि वो डोमेस्टिक मार्केट से आगे बढ़े, मतलब लोकल मार्केट से आगे बढ़े, अपने देश के मार्केट से आगे बढ़े, उसे फॉरेन ट्रेड कहते हैं। मतलब आज अगर मैं कुछ यहाँ बैठ के बना रही हूँ और मैं बहुत अच्छा बना रही हूँ, मुझे मैं चाहती हूँ अमेरिका में बिके, चाइना में बिके, कहीं पे भी, मतलब दूसरे देश में, सो अपनी रीच से ऊपर सोच रही हूँ, वो है फॉरेन ट्रेड।
Foreign trade creates an opportunity for the producers to reach beyond the domestic markets, that is market of their own countries. जो प्रोड्यूसर्स हैं वो अपने जो प्रोडक्शन है, जो जो भी वो बनाते हैं, खाली अपने देश के अंदर नहीं बेच सकते हैं, पर वो मार्केट में compete कर सकते हैं जो कि दूसरे देशों में है। सो बायर्स के लिए भी जो गुड्स का इंपोर्ट है, मतलब चीज़ों का लाना दूसरी कंट्रीज में, ये एक तरीका है एक्सपांड करने का गुड्स को, मतलब सो इवन ये बायर्स के लिए भी, बायर्स मतलब खरीदारों के लिए भी गुड्स का खरीदना, मतलब ये जो चीज़ें खरीदते हैं दूसरे देशों से, वो ये एक तरीका है एक अपनी जो अपना कस्टमर है उसकी चॉइस एक्सपांड करने का, मतलब लोकल प्रोडक्शन से हटके। मतलब जैसे अगर मैं बहुत ज़्यादा वैरायटी रखूंगी तो ऑब्वियसली मेरा जो कस्टमर बेस है वो बढ़ेगा। So page number 61। So अगर आप जनरली बात करो, जैसे with the opening of trade, जैसे ये जो ट्रेडिंग है देशों के बीच में, सो जो गुड्स हैं, जो चीज़ें हैं, वो एक मार्केट से दूसरे मार्केट में ट्रैवल करती हैं। So choice of goods in the market rises, prices of similar goods in the tend to become equal. So क्या होता है, जो ऑब्वियसली चॉइस बढ़ जाती है बायर के लिए और प्राइस भी सिमिलर सिमिलर हो जाता है, क्योंकि बेचना है तो भाई ज़्यादा दाम में होगा तो कोई खरीदेगा नहीं, तो एक प्राइस कम हो जाता है, हमारे लिए अच्छा है, कस्टमर के लिए। और जो प्रोड्यूसर्स होते हैं दो कंट्रीज में, अब एक दूसरे से कम्पीट करने लगते हैं, भले ही वो मीलों दूर हैं, ठीक है। ऑब्वियसली प्रोडक्शन पे असर पड़ेगा, कॉस्ट पे पड़ेगा तो। सो फॉरेन ट्रेड है वो मार्केट को कनेक्ट करती है अलग अलग कंट्रीज के, ठीक है। So foreign trade thus results in connecting the markets. So what is globalization? अब मेन चीज जो इतना सारा आपने फॉरेन ट्रेड के बारे में पढ़ा, Globalisation है क्या? देखो, अगर आप पिछले दो तीन डिकेड्स की बात करो, मतलब पिछले बीस तीस सालों की बात करो, ज्यादा से ज्यादा एमएनसीज जो हैं वो दुनिया में ऐसी ऐसी लोकेशंस ढूंढ रही हैं जो कि उनको फुल सस्ती पड़े, चीप पड़े उनके प्रोडक्शन के लिए। फॉरेन इन्वेस्टमेंट जब भी एमएनसी करती है इन देशों में, किन देशों में करती है? जहां पे उनको प्रोडक्शन कॉस्ट सस्ता से सस्ता पड़े। और उसी समय फॉरेन ट्रेड है कंट्रीज के बीच में वो बढ़ता जा रहा है लगातार। फॉरेन ट्रेड का जो लार्ज पार्ट है वो एमएनसीज द्वारा ही कंट्रोल किया जाता है। अगर मैं एग्जाम्पल दूं तो फोर्ड मोटर्स का जो कार मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है वो इंडिया में है।
तो वो जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट इंडिया में है वो कार खाली इंडिया के लिए नहीं बनाता है, वो बा-, ये कार्स बाकी डेवलपिंग कंट्रीज में भी जाती हैं और कार कंपोनेंट्स भी जाते हैं फोर्ड कंपनी के बाकी क-, फैक्ट्रीज के लिए जो कि पूरी दुनिया में फैली हुई है। इसी तरह से एमएनसीज जो हैं वो, अ, सब्सटेंशियल का मतलब, मतलब बहुत ज़्यादा अमाउंट में, ठीक है। सो एमएनसीज मतलब बहुत ज़्यादा अमाउंट में ट्रेडिंग करती हैं गुड्स में और सर्विसेज में भी, ऑब्वियसली प्रोडक्शन भी देती हैं एंड ट्रेडिंग भी करती हैं। सो ये जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है इतना ज़्यादा हो रहा है और फॉरेन ट्रेडिंग हो रही है इतना ज़्यादा हो रहा है, सो इससे क्या इफेक्ट आया? सो क्या इफेक्ट है? सो इससे जो है प्रोडक्शन और मार्केट वो दोनों जुड़ गए हैं, इंटीग्रेट हो गए हैं। So globalisation is the process of rapid integration और इंटरकनेक्शन बिटवीन कंट्रीज। कंट्रीज के बीच में जो प्रोडक्शन हो रहा है या, अ, जो मार्केट्स लिंक हो रहे हैं, ये Globalisation ही है। एमएनसीज जो है वो बहुत ही, अ, बड़ा रोल प्ले कर रही हैं Globalisation में। ज़्यादा से ज़्यादा गुड्स, ज़्यादा से ज़्यादा सर्विसेज, इन्वेस्टमेंट, टेक्नोलॉजी देशों के बीच आदान प्रदान हो रहा है। दुनिया के काफ़ी रीजन्स ऐसे हैं जो कि एक दूसरे से कांटेक्ट में हैं जो पहले नहीं थे। मतलब अगर आप कुछ 20-30 साल पहले की बात करो, काफ़ियों को कुछ पता ही नहीं था, अब सबको पता है कौन से देश में क्या है। सो, इसके अलावा जो गुड्स का मूवमेंट है, सर्विसेज का, इन्वेस्टमेंट, टेक्नोलॉजी, सो एक और तरीका है जिसमें कंट्रीज कनेक्ट की जा सकती हैं। सो, ये, अ, so, uh, goods, services, investment, technology के अलावा एक और तरीका है जिससे, जिससे देश जुड़े हैं, ये है लोग भी आ जा रहे हैं एक देश से दूसरे देश में, लोगों का भी आना जाना हो रहा है। लोग क्यों एक देश से दूसरे देश जाते हैं? ज़्यादा इनकम के लिए, अच्छे जॉब्स के लिए, अच्छी एजुकेशन के लिए। ये तो आप देखते ही हैं, होता है काफ़ी लोग पढ़ाई के लिए बाहर जाते हैं, कमाने के लिए या, अ, बेटर फ्यूचर के लिए। सो पिछले कुछ सालों में, अ, इतने इस मूवमेंट का इतना ज़्यादा, मतलब लोगों का मूवमेंट कम ही हुआ है क्योंकि अभी रिस्ट्रिक्शंस भी आ गए हैं, बहुत सारे कंट्रीज अब रिस्ट्रिक्शंस भी डाल रही हैं, वरना लोग तक ट्रांसफ़र होते हैं एक देश से दूसरे देश। सो, अ, अब वो फैक्टर्स पढ़ेंगे जिनकी वजह से Globalisation और आगे बढ़ा है। तो सबसे पहला फैक्टर है टेक्नोलॉजी। सो टेक्नोलॉजी एक सबसे पहला कारण है जिसकी वजह से Globalisation इतना बड़ा है इतने सालों में। सो टेक्नोलॉजी जो है, आपको पता है टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आया है जिसने Globalisation को एकदम स्टिमुलेट किया है, फास्ट करा है कंट्रीज के बीच। जैसे कि पिछले 50 सालों की बात करें सो उसमें ट्रांसपोर्टेशन टेक्नोलॉजी में भी बहुत ज़्यादा सुधार आया है। सो इससे जो चीज़ों की डिलीवरी है वो लॉन्ग लॉन्ग डिस्टेंसेस पे कम कम कॉस्ट में आराम से होने लगी है। ठीक है, अब मतलब आपको पता होगा कंटेनर्स के कंटेनर्स उतरते हैं गुड्स के ट्रांसपोर्ट के लिए। गुड्स को क्या मतलब चीज़ों को कंटेनर्स में डाला जाता है जिसे लोड किया जाता है शिप्स में, रेलवेज में, प्लेन्स में, ट्रक्स में। कंटेनर्स में जो है जो कॉस्ट है काफ़ी कम कर दिया है, स्पीड बढ़ गई है और जहाँ पे आपको जिस मार्केट में चीज़ पहुंचानी है पहुंच सकती है। और जो एयर ट्रांसपोर्ट था उसका भी प्राइस काफ़ी कम हुआ है इन सालों में। सो इस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा जो चीज़ें हैं, गुड्स हैं, वो एयरलाइंस के थ्रू भी पहुंचते हैं दूसरे देशों में। Page number 63। सो, uh, और इन्फो इसके टेक्नोलॉजी के अलावा और जो चीज़ें जिन्होंने डेवलपमेंट में मदद की है वो है information and communication technology. So आज जो अगर आप आज की बात करो, सो जो टेक्नोलॉजी है टेलीकम्युनिकेशन टेलीकम्युनिकेशन में, कंप्यूटर्स में, इंटरनेट में, वो बदल रही है आए दिन। टेलीकम्युनिकेशन फैसिलिटीज, टेलीफोन जैसे कि मोबाइल फ़ोन, फैक्स, वो आराम से एक दूसरे से हम कांटेक्ट कर सकते हैं देश के किसी भी कोने में। ठीक है, सो टेक्नोलॉजी के बाद Globalisation में दूसरे कौन से फैक्टर ने मदद की है? So information and communication, even more remarkable have been the development in information and communication technology. So in recent times, technology in the areas of telecommunication, computer, internet has been changing rapidly. ठीक है, सो जो टेलीकम्युनिकेशन फैसिलिटीज हैं, telegraph, telephone including mobile phone, fax, वो कांटेक्ट करने में मदद करती हैं एक दूसरे को पूरी दुनिया में। ठीक है, so this has been facilitated by satellite communication devices. ये कैसे पॉसिबल हो पाया है, जो ये information and technology, communication technology कैसे डेवलप हुआ by mobile, internet, fax? So ये किसकी वजह से डेवलप हो पाया है? This has been facilitated by satellite communication devices, मतलब सैटेलाइट्स की वजह से।
आपको पता होगा कि जो कंप्यूटर है अब वो हर फील्ड में है, मतलब कंप्यूटर हर चीज में है। सो, आपने देखा होगा इंटरनेट तो आपको पता ही है, इंटरनेट तो आज हमारी दुनिया का हिस्सा हो गया है, जहाँ पे आप इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हो, इंफॉर्मेशन ले सकते हो, पिन से लेके पेन से लेके एटम बम तक हर आप इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो। इंटरनेट अलाउ करता है आपको किसी को भी मेल करना, वॉइस मेल कर सकते हो पूरी दुनिया में कहीं भी, ठीक है। So internet is a boon today, ठीक है। सो, इस तरह से आ, मतलब इंटर, इंटरनेट ने इतना ज़्यादा बदला है। सो, ये भी Globalisation का पार्ट है, टेक्नोलॉजी ने मदद की है Globalisation में, इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में, जिसमें इंटरनेट भी आता है। नेक्स्ट पेज पे 64 <clears throat> अब एक नया शब्द आया, liberalisation. Liberalisation of foreign trade and foreign investment policy. Liberalisation word क्या है? देखो अब यहाँ पे आपको पता है कि चाइनीज टॉयज इंडिया में इंपोर्ट की जाती थी, ठीक है, है नहीं की जाती थी, अभी शायद छुप छुप के हो रही हो, पर बीच में ये बुक आपकी एडिशन पुरानी है, पर पहले की जाती थी, ठीक है। सो इंडियन गवर्नमेंट सपोज इन टॉयज को, जो ये चाइनीज टॉयज हैं, इंडिया में लाने पे बहुत ज्यादा टैक्स लगाए तो क्या होगा? सो, क्या होता, जिनको जिनको चाइना से टॉयज मंगाने हैं उन्हें वो बहुत हैवी टैक्स भरना पड़ता। सो टैक्स की वजह से इतना ज़्यादा जो जो चाइनीज टॉयज हैं वो फिर सस्ते नहीं होते। सस्ते क्यों हैं? क्योंकि टैक्स कम है, मतलब टैक्स कम लगाती है भारत सरकार, इसलिए सस्ते हैं। सो uh, अगर टैक्स कम है तो ऑब्वियसली सस्ते दामों में आते हैं। सो, अगर suppose Indian companies tax, India Indian government tax बढ़ा देती है कि अगर चाइना से इंडिया आएगा टॉय तो टैक्स बढ़ेगा, मतलब दूसरे देश से लाओगे तो टैक्स लगेगा, बहुत टैक्स लगेगा। सो ऑब्वियसली वो सस्ता नहीं बेच पाएगी। सस्ता क्यों बेच पा रही है? टैक्स कम ले रही है सरकार। टैक्स ज्यादा लेगी तो महंगा कर देगी, महंगा कर दे कर देगी तो खरीद ही नहीं पाएगा बायर। जो मंगवा रहा है चाइना से उसको महंगा पड़ने वाला है, वो क्यों मंगवाएगा? तो इसीलिए ऑटोमेटिकली हमारी जो इंडियन कंपनीज हैं वो प्रॉस्पर करेंगी, वो फलेंगी फूलेंगी, ठीक है। सो, यहाँ आप देख सकते हो अगर टैक्स लगाती है कोई सरकार किसी कंट्री पे या किसी प्रोडक्ट पे, सो इससे फायदा लोकल कंपनीज का होता है। सो, जब जब ये टैक्स लगाया जाता है इंपोर्ट्स पे, किसी चीज को लाने में अगर टैक्स लगता है उसे ट्रेड बैरियर कहते हैं, ठीक है। बैरियर, बैरियर वर्ड का मतलब क्या होता है? क्योंकि आपको कुछ रिस्ट्रिक्शंस का, कुछ बंदिशों का या कुछ आ, कहते हैं ना कोई स्टॉपेज है आपकी राह में, बैरियर, ठीक है। ट्रेड बैरियर, ये टैक्स ही तो ट्रेड बैरियर हुआ ना, ठीक है। मतलब आप उस कंट्री से कुछ मंगाना चाह रहे हो, पर आपको टैक्स ही इतना भरना पड़ जा रहा है कि आपका तो कॉस्ट डबल हो जाता है, तो आपके लिए वो क्या है, ट्रेड बैरियर हो गया, आप नहीं ट्रेडिंग कर पा रहे हो। So tax on imports is an example of trade barrier. It is called a barrier because some restriction has been set up. So governments जो हैं, कोई भी गवर्नमेंट, इंडियन नहीं, कोई भी गवर्नमेंट इस ट्रेड बैरियर को यूज करती है फॉरेन ट्रेड को बढ़ाने के लिए, फॉरेन ट्रेड को घटाने के लिए और डिसाइड करने के लिए कि क्या-क्या सामान आएगा उनके देश में, कितना आएगा और क्या होगा। मतलब ये सब, ये ट्रेड बैरियर को गवर्नमेंट एक, एक अच्छे से यूज करती है अपने देश की भलाई के लिए। So government can use trade barriers to increase और decrease foreign trade and to decide what kind of goods and how much of each should come into the country. ठीक है। सो इंडियन गवर्नमेंट इंडिपेंडेंस के बाद जो है, मतलब जब हमारा भारत देश आज़ाद हुआ था 1947 में, सो इंडियन गवर्नमेंट ने आज़ादी के बाद बहुत ज़्यादा बैरियर्स लगाए थे फॉरेन ट्रेड और फॉरेन इन्वेस्टमेंट में। सो ये तब ज़रूरी माने जाते थे ताकि प्रोड्यूसर्स प्रोटेक्ट हों हमारे कंट्री के, क्योंकि उस, उस टाइम ऑलरेडी ब्रिटिशर्स इंडिया को लूट चुके थे, तो देश में कुछ खासा था नहीं। और उस टाइम अगर हम फॉरेन ट्रेड भी बहुत ज़्यादा जोरों शोरों से चलती तो हमारी जो लोकल कंपनीज हैं वो तो उठ ही जाती। ठीक है। सो उस टाइम हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट है, 1947 में देश आज़ाद हुआ तो हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने ट्रेड बैरियर्स लगा दिए कि आसान नहीं था उस टाइम इंपोर्ट होना, चीज़ों का लाना आसान नहीं था। So Indian government after independence had put barriers to foreign trade and foreign investment. So, uh, after independence, so ये बहुत उस टाइम ज़रूरी था। क्यों? क्योंकि प्रोड्यूसर्स को बचाना था फॉरेन कंपटीशन से। पर industries were just coming up in the 1950 and competition from at that stage would not have allowed this countries to come up. Thus India allowed imports of only, अब उस टाइम भी नई नई कंट्रीज और नई नई कंपनीज इंडिया में एंटर करना चाह रही थी, एमएनसीज। ऑब्वियसली इंडिया एक मतलब सस्ती कंट्री थी उनके लिए, यहाँ पे लेबर सस्ता है, चीप है, एजुकेटेड पॉपुलेशन भी है, यूथ भी मतलब बहुत यूथ भी चाह रहा है नौकरियाँ मिले, English स्पीकिंग यूथ है, तो कंपनियाँ इंटरेस्टेड थी इंडिया में। <clears throat> पर उस टाइम इंडिया ने ट्रेड बैरियर्स लगा रखे थे, अपने जो अपने लोकल कंपनीज हैं उनको बूस्टअप देना चाहती थी। फिर इंडिया पर तभी भी, तब भी इंडिया क्या करती थी, अलाउ करती थी इंपोर्ट्स को। Thus India allowed imports of only essential items such as machinery, fertilizers, petroleum etcetera. So उस टाइम भी इंडिया क्या करती थी, जो जरूरी जरूरी सामान है उसको आने देती थी। ठीक है, जो जरूरी सामान है उसको अंदर आने देती थी, बाकी जरूरत नहीं होती थी तो अपना देश महान। अब आप नोट कर सकते हो कि सारी जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, जो ये डेवलपमेंट का अर्ली स्टेज था, have given protection to domestic through a variety of means. So हर डेवलप्ड कंट्री ने यही किया है, जो भी कंट्री डेवलप्ड हुई है पहले उसने अपने देश का सोचा है, पहले उसने अपने देश के प्रोड्यूसर्स को सेटल होने दिया है, इसके बाद ही फॉरेन ट्रेडिंग पे ध्यान दिया है। सो, आप 1991 से ये शुरुआत हुई, कुछ पॉलिसी में चेंजेस करे गए, मतलब 1947 से ऐसा ही चलता आया ट्रेडिंग में, फॉरेन ट्रेडिंग में, पर 1991 से हुआ कुछ कि कुछ चेंजेस लाए गए इंडिया में, इंडिया की ट्रेडिंग पॉलिसीज में। So starting around 1991 some far reaching changes in were made in India. Government ने डिसाइड किया कि भाई जो uh, अब इंडियन प्रोड्यूसर्स को अब पूरी दुनिया से लड़ने का समय आ गया है। 1947 से 1991 तक पहले उन्होंने इंडियन प्रोड्यूसर्स को खुली छूट दी, कमाओ कमाओ कमाओ। अब क्या हुआ, अब गवर्नमेंट ने सारे दरवाजे खोल दिए, जिसको आना है आओ और बिजनेस करो इंडिया में। So government decided that the time had come for Indian producers to compete with producers around the globe. अब दुनिया से लड़ने का समय आ गया है। It felt that the competition would improve the performance of producers within the country since they would have to improve their quality. माना ऐसा जा रहा था कि अगर ये फॉरेन ट्रेडिंग के द्वार खोल देंगे तो जो हमारे लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं वो अपना जो है उनका क्वालिटी इंप्रूव करेंगे कंपटीशन के डर से। So it felt that competition would improve the performance of producers within the country since they would have improved their quality. So ये जो डिसीजन था इंडिया का सपोर्ट किया गया, बड़ी बड़ी पावरफुल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस ने सपोर्ट किया कि हाँ भाई इंडिया सही बोल रही है, इंडिया को अब ये फॉरेन जो ट्रेड बैरियर्स हैं वो हटा देने चाहिए। So thus for, uh, barriers on foreign trade and foreign were removed to a large extent. So India ने जो ये सारे बंदिशें लगाई रखी थी, सारे बैन लगा रखे थे फॉरेन ट्रेडिंग पे, फॉरेन इन्वेस्टमेंट में, वो 1991 में हटा दिए गए। इसका मतलब जो अब आप सामान लाना चाहते हो, जो बेचना चाहते हो बाहर के देशों में, अब वो इजी हो गया। और ये भी कि फॉरेन कंपनीज आ पाएंगी आपके देश के अंदर, अपने फैक्ट्रीज लगा पाएंगी, अपने ऑफिस सेटअप कर पाएंगी। सो, uh, जो ये इंडिया ने किया, मतलब ये जो उसने बैरियर हटाया लिबरल, तो उसे लिबरलाइजेशन कहते हैं। सो लिबरलाइजेशन क्या है? Removing barriers or restriction set up by the government is what is known as liberalization. Liberalization है बैरियर हटा देना, गवर्नमेंट द्वारा सारे बंधन, सारे बैरियर्स हटा देना, उसे लिबरलाइजेशन कहते हैं।
So with liberalization of trade, businesses are allowed to make decisions freely about what they wish to import or export. So liberalization, जो ट्रेडिंग में लिबरलाइजेशन हुआ, जो बिजनेस हैं वो अब फ्री हो गए ताकि वो जो भी विश इंपोर्ट करना चाहें, एक्सपोर्ट करना चाहें वो कर सकते हैं। गवर्नमेंट अब बहुत कम रिस्ट्रिक्शंस लगाती थी और इसलिए अब गवर्नमेंट ज़्यादा लिबरल कहलाती है। लिबरल मतलब फ्री, ठीक है। सो लिबरलाइजेशन मतलब जब सारे बैरियर्स हटा दिए ट्रेडिंग पे सरकार ने, उसे कहते हैं लिबरलाइजेशन। अच्छा, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन WTO क्या है? तो आपने देखा कि जो लिबरलाइजेशन है फॉरेन ट्रेड और इन्वेस्टमेंट का इंडिया में, मैंने आगे बोला कि बहुत बड़ी बड़ी पावरफुल ऑर्गेनाइजेशंस ने सपोर्ट किया। सो ऑर्गेनाइजेशंस का कहना था कि जो फॉरेन ट्रेड और इन्वेस्टमेंट में जो इंडिया ने बैरियर्स लगा के रखे हैं वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, मतलब वो इंडिया के लिए परेशानी है। सो, इसलिए वो जो बड़ी बड़ी ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस थी वो इंडिया को हमेशा कहती थी आप बैरियर हटा दो। सो, वो कहती थी, जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कहती हैं कि दो कंट्रीज के बीच में ट्रेडिंग फ्री होनी चाहिए। सो, वो इन इन ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशंस का मानना है कि दुनिया में हर देश को लिबरलाइज करनी चाहिए अपनी पॉलिसी। सो, एक है ऐसी ही संस्था वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, WTO है उसका short form, is one such organisation whose aim is to liberalise international trade. इनका काम क्या है, जो इंटरनेशनल ट्रेड है, मतलब कंट्रीज के बीच की ट्रेडिंग है, उसे लिबरलाइज करना है इनका काम। Started at the initiative of developed countries, ये चालू किसने की थी, ये जो started at the initiative of developed countries, WTO established rule or regarding international trade and sees that rules are obeyed. So ये क्या है, WTO एक संस्था है दुनिया भर की गवर्नमेंट्स के ऊपर जो कि और सबको कहती है अपनी पॉलिसी लिबरलाइज करो, अपनी पॉलिसीज थोड़ी हल्की करो, लिबरल करो, फ्री करो, ताकि लोग आपके देशों में बिजनेस आराम से कर पाएं। सो, ये चालू किया था वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने, ये रूल्स लागू करने चालू किए थे डेवलप्ड कंट्रीज के ऊपर, जो जमी हुई कंट्रीज हैं उन पे WTO ने फिर ये रूल्स इंटरनेशनल ट्रेड के पूरे इस्टेब्लिश किए, बाकायदा रूल्स बनाए और उन्होंने मतलब ये भी देखा कि रूल्स को फॉलो भी करें सारे। सो जुलाई 2016 nearly 165 countries of the world are currently members of WTO. So 2016 तक की बात करो तब तक 165 कंट्रीज WTO के अंदर हैं, मतलब WTO के रूल्स इनको मानने हैं क्योंकि इन्होंने WTO में अपना एक मतलब पोजीशन बनाया हुआ है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन मतलब पूरी दुनिया की ट्रेडिंग ऑर्गेनाइजेशन जिसमें 165 कंट्रीज ने अपना नाम दर्ज कराया है।
ये एक संस्था की तरह है। So though WTO is supposed to allow free trade for all, in practice it is seen that the developed countries have unfairly retained trade barriers. So WTO ऐसा बोलती है कि भाई आपको ट्रेडिंग फ्री करनी है, पर जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो इन ट्रेड बैरियर्स को नहीं मानती हैं। दूसरी तरफ WTO के रूल्स हैं, जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, जो कंट्रीज अभी डेवलप हो रही हैं, उनको फोर्स करती रहती कि तुम ट्रेड बैरियर हटाओ, ट्रेड बैरियर हटाओ। सो, पर जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो इन ट्रेड बैरियर्स का पूरा पूरा फायदा उठाती हैं और टैक्स लगाती हैं इम्पोर्ट्स पे, ठीक है। सो, इस तरह से WTO कहीं कहीं अनफेयर भी हो रही है। So WTO rules have force the developing to remove the trade barriers. So इस तरह से WTO का वर्क है। सो, ये है पेज 65। आज मैं ये चैप्टर यहीं एंड करती हूँ, चैप्टर पूरा नहीं हुआ है, अभी आगे ये चैप्टर है। So with that I am ending my today's lecture. We will continue this chapter in the next lecture. तब तक आप ये चैप्टर पेज 65 तक रीड कर लेना आपकी Economics टेक्स्ट में। ये चैप्टर चालू हो रहा है आपका पेज नंबर 55 से और मैंने आज 65 तक पढ़ाया है। So read the read this interesting chapter, very very interesting chapter of economics, and आप समझ भी पा रहे होंगे इस चैप्टर को। Write each and every point very properly. Try reading the entire chapter till page 65 and WhatsApp me the entire thing. Thank you.